भागलपुर में नहाय खाई के साथ चार दिवसीय छठ महापर्व की शुरुआत कल यानी मंगलवार को कद्दू भात से हो जाएगा। इसको लेकर सोमवार को भागलपुर के बाजारों में कद्दू की खरीदारी के साथ छठ महापर्व में लगने वाले सामानों की खरीदारी करने आए खरीदार भागलपुर के बाजार पहुंचेंगे। हालांकि इस बार कद्दू के दामों में इजाफा नहीं देखा जा रहा है, जिसके कारण लोग कद्दू की खरीदारी करने में कोई कमी नहीं छोड़ रहे हैं। आपको बता दें कि नहाय खाए के दिन कद्दू की सब्जी, लौकी, चने का दाल और चावल खाया जाता है। नहाय खाए के दिन बनाया गया खाना सबसे पहले व्रत रखने वाली महिलाओं को दिया जाता है। इसके बाद ही परिवार के दूसरे लोग भोजन ग्रहण करते हैं। इस पूजा में प्रकृति को सबसे ज़्यादा महत्व दिया जाता है। इसमें किसी भी प्रतिमा या मूर्ति की पूजा नहीं की जाती है। यह पहला पर्व है जिसमें डूबते हुए सूर्य और उगते हुए सूर्य को अर्घ्य दिया जाता है। इसमें सूर्य का जितना महत्व है उतना ही जल का महत्व है। अर्घ देने के लिए इस व्रत में शामिल व्रती तालाब या नदी में खड़े होकर भगवान सूर्य को अर्घ्य देते हैं। इसमें शामिल होने वाला प्रसाद भी पूरी तरह से प्रकृति द्वारा उपजाए गए पदार्थ से बनाए जाते हैं, जो छठी मैया को अति प्रीत होते हैं। इस त्योहार में नया अनाज, नया गुड़, नया चावल, नया गेहूं, गाय का घी, मौसमी फल, हरे बांस के बनाए हुए सूप से अर्घ्य दिया जाता है। यह एकमात्र पहला त्योहार है जिसमें किसी पुरोहित यानी कि पुजारी की जरूरत नहीं होती। परिवार के लोग ही व्रती को अर्घ्य दिलाते हैं। गाय के दूध और गंगा जल से अर्घ्य दिलाया जाता है। लोक आस्था का महापर्व छठ पूजा को लेकर भागलपुर जिला प्रशासन और पुलिस प्रशासन ने तैयारी पूरी कर ली है। भागलपुर शहरी क्षेत्र में इस बार 50 से ज्यादा छठ घाट बनाए गए हैं, जहां श्रद्धालुओं और छठ व्रतियों के लिए व्यवस्था मुकम्मल की गई है। भागलपुर के जिलाधिकारी डॉक्टर नवल किशोर चौधरी और पुलिस कप्तान आनंद कुमार ने सभी गंगा घाटों का निरीक्षण किया। इस दौरान जिलाधिकारी डॉक्टर नवल किशोर चौधरी ने छठ व्रती और श्रद्धालुओं को बेहतर व्यवस्था देने की बात कही। भागलपुर सीनियर एसपी आनंद कुमार ने बताया कि छठ पूजा को लेकर जिले में अतिरिक्त पुलिस जवानों को बुलाया गया है। सभी घाटों पर एनडीआरएफ और स्थानीय गोताखोर की तैनाती रहेगी।
तो सभी घाटों का निरीक्षण विभिन्न स्तर के पदाधिकारियों के द्वारा किया जा रहा है। वहाँ जो भी साफ सफाई के इंतजाम हो या सुरक्षा के दृष्टिकोण से जो भी उस दिन की व्यवस्था की जा रही है उसकी पूरी प्लानिंग चल रही है और प्रत्येक घाट पे सुरक्षाकर्मी, मजिस्ट्रेट और साथ में गोताखोर, इनकी उपलब्धता रहेगी। अब।
भी हम लोग निरीक्षण कर रहे हैं और इसमें हम लोग देख रहे हैं कि जो पूर्व में निर्देश दिया गया था उसका कहाँ तक अनुपालन हुआ है। साथ ही विभिन्न छठ पूजा समितियों से भी हम लोग बात कर रहे हैं कि उनका जो रिक्वायरमेंट है आ, उस रिक्वायरमेंट को हम लोग फुलफिल कर आ, यह प्रयास कर रहे हैं कि छठ पूजा को आ, की जो धार्मिक हमारी आस्था है इसको काफ़ी पवित्रता के साथ हम लोग सेलिब्रेट करने में आम लोगों की मदद करें।
भागलपुर जिले में काली पूजा विसर्जन की रात 2 नवंबर को ललमटिया थाना अंतर्गत टमटम चौक के समीप एक धार्मिक स्थल के दीवार पर एक युवक विशेष रंग का झंडा लहरा रहा था, जिसका वीडियो भी काफी तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा था। इसकी जानकारी जब ललमटिया थाना पुलिस को मिली तो झंडा लहराकर माहौल बिगाड़ने की कोशिश करने में प्राथमिकी दर्ज किया गया और झंडा लहराने वाला युवक शिवम कुमार पिता टुनटुन शाह थाना मधुसूदनपुर को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। इस मामले को लेकर प्रेस वार्ता कर Bhagalpur city SP doctor K Ramdas ने बताया कि शिवम के ऊपर पूर्व में भी अपहरण फिरौती संबंधित मामला ललमटिया थाना में दर्ज है। साथ ही सिटी एसपी ने कहा कि इस मामले में शिवम की गिरफ्तारी मुंगेर जिला से की गई है। बताते चले कि इस घटना के बाद नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने नीतीश सरकार पर जमकर निशाना साधा। वहीं मामला सामने आने के बाद पुलिस हरकत में आई और तुरंत इलाके में एसएसपी तैनात कर दी गई थी। पुलिस ने बताया कि वीडियो के आधार पर एफआईआर दर्ज कर ली गई है और मामले की जांच की जा रही है। इसी कड़ी में कार्रवाई करते हुए पुलिस ने आरोपी युवक को धर दबोचा है।
को काली पूजा का विसर्जन के समय लालमटिया थाना अंतर्गत टमटम चौक के पास एक विशेष धार्मिक स्थल पे बाहरी दीवार पर एक विशेष रंग का झंडा एक युवक के द्वारा लग रहा जा रहा था। ये सूचना मिलने पर तुरंत पुलिस उस जहाँ पे पहुंच गया है। उस समय वो अभियुक्त भाग गया है। चार ग्यारह चौबीस को मुंगेर से ये अभियुक्तों को गिरफ्तार किया गया है। इनको आपराधिक इतिहास भी पता चला है। ललमटिया थाना कान संख्या आठ सौ नौ तेईस में फिरौती के हेतु अपहरण का इनका विरुद्ध दर्ज किया गया है।
भागलपुर जिला अंतर्गत सुल्तानगंज अगुवानी अप्रोच पथ पर स्थित एक स्टोर के गार्ड रमेश कुमार सिंह के अपराधियों द्वारा गोली मारकर हत्या कर दी गई। यह घटना नासोपुर चौक के समीप घटी, जहां रमेश अपने भतीजे और एक मित्र के साथ रसगुल्ला खा रहा था। जानकारी के अनुसार तीन से चार अपराधी वहां पहुंचे और रमेश पर गोलियां चलाई, जिससे वह गंभीर रूप से घायल हो गया। घटना की जानकारी मिलने पर उसके परिजन तुरंत मौके पर पहुंचे और खून से लथपथ रमेश को एनएच सड़क पर लाए और एम्बुलेंस से रेफर अस्पताल पहुंचाया। हालांकि उसे रेफर अस्पताल पहुंचाने के दौरान डॉक्टरों ने जांच करने के बाद उसे मृत घोषित कर दिया। थानाध्यक्ष डीएसपी प्रियरंजन ने बताया कि इस हत्या के पीछे आपसी रंजिश का संदेह जताया जा रहा है। रमेश के परिवार में मातम का माहौल है। उसके पिता हरकित सिंह और भाभी सेम्पू देवी ने बताया कि रमेश की शादी केवल आठ महीने पहले डुमरिया प्रवक्ता खगड़िया की काजल कुमारी से हुई थी। यह परिवार पहले भी अपराधियों के हाथों दुख झेल चुका है, क्योंकि 25 वर्ष पूर्व रमेश के बड़े भाई अशोक कुमार सिंह की भी गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। पुलिस ने पूरे मामले की जांच शुरू कर दी है और एफएसएल टीम ने घटनास्थल पर पहुंचकर छानबीन भी की। स्थानीय लोगों में इस घटना को लेकर भय का माहौल व्याप्त है और वे जल्द ही अपराधियों की गिरफ्तारी की उम्मीद कर रहे हैं।
सुनील सिंह ने ऑर्डर देलकै अनीस अनीस कुमार के देखै छै कि एकरा गोली मार।
हम्म
ओहि पर अनीस कुमार ने पहले गोली चलेलकै।
हम्म।
हथियार लइए के छलै पास में।
हाँ सबके बाहरो बाहरी हथियार से छलै सब कट्टा छलै सबके जिम्मा में।
ओकरो बाद की होलै? ओकरो बाद?
ओकरा पहले जो हल्ला हुए लगलै ने हमे छुपी गेलियै। हमे छुपी के देखे लगलियै पहलो गोली जे भाई मारलकै गोली गिरी पड़लै हमरो भाई।
हम्म।
ओकरा बाद जनवरी मारलकै और फिर बोललै सुनील सिंह कुमार देखै छै कि एकरा फिर मार गोली।
हम्म।
जनवरी गोली मार चंदन ऊपर चंदन कुमार ओकरा गोली मारलकै।
हम्म। कै लोग पास हथियार रहे?
हाँ हथियार सबके छबो के पास। हाँ ओकरा बाद मुकेश कुमार अथी मुकेशी कुमार ऑर्डर दिया फाटक कुमार ऊपर अथी फाटक यादव को ऑर्डर दिया मुकेश कि तों की देखै छें तहूँ दे मार न गोली।
हम्म।
तो मोटा मोटी तीन गोली उसको मारा। उसके बाद हम गाड़ी तरफ से छुपे हम चिल्लाने लगे फिर भाई बचाओ भाई बचाओ।
हम्म।
उसके बाद हमको उगो कुमार ने देख लिया हमको। तो वही सुनील सिंह बोलता है देखै छी कि एकरो हमको मेरे भी अंधाधुंध फायरिंग करने लगे।
हम्म।
हम घर बचा के कैसो गए वहाँ सब फैमिली को बताए जब तक आए मेरा भाई दम तोड़ दिया।
अच्छा इस।
भागलपुर में सोमवार को मानवता को शर्मसार कर देने वाली घटना सामने आई है। बाईपास थाना क्षेत्र के खरीबांध स्थित नाला से तीन दिन पुराना नवजात शिशु का शव बरामद होने से इलाके में हड़कंप मच गया है। घटना की जानकारी के बाद लोगों की भीड़ काफी संख्या में इकट्ठा हो गई। घटना के बाद पहुँचे लोगों ने इसकी सूचना डायल 112 को दी। इसके बाद मौके पर डायल 112 समेत स्थानीय पुलिस पहुँची। नवजात शिशु को बरामद कर उसे पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। शव मिलने के बाद मौके पर पहुँचे लोगों ने नवजात शिशु का पहचान नहीं कर पाए, न ही स्थानीय लोग इसके बारे में अधिक कुछ बता पा रहे हैं। आशंका जताई जा रही है कि बच्चे की उम्र लगभग छह दिन है। नाले में फेंकने से तीन दिन बीत चुका है। नवजात शिशु का शरीर गल गया है। हालाँकि मौके पर पहुँची पुलिस ने शव को जब्त कर आगे की कार्रवाई में जुट गई है। स्थानीय लोगों का कहना है कि नवजात शिशु से बदबू आने लगी है। उससे लोगों को पता चला कि नवजात शिशु नाला में है। इसके बाद लोगों की भीड़ इकट्ठा हो गई और घटना की जानकारी पुलिस को दी गई। लोगों ने आशंका जताई है कि बीते तीन दिन पहले नवजात शिशु को सब नाले में फेंका गया है। इसके कारण शरीर से बदबू आ रही थी। लोगों को बदबू की वजह से जानकारी मिल पाई। इसके बाद डायल 112 को सूचना दी गई। सूचना के बाद डायल 112 स्थानीय पुलिस मौके पर पहुँची और शव को अपने कब्जे में लेकर आगे की कार्रवाई में जुट गई है। लोक आस्था का महापर्व छठ पूजा को लेकर सुल्तानगंज के अजगैबीनाथ धाम में छठव्रती महिलाओं की भीड़ उमड़ पड़ी है। उत्तरवाहिनी गंगा का जल पवित्र होने पर सुल्तानगंज के अजगैबीनाथ धाम के उत्तरवाहिनी गंगा में डुबकी लगाने के लिए और गंगा जल लेने के लिए छठव्रती महिलाएँ हर वर्ष की भांति इस वर्ष भी पहुँच चुकी है। इसके मद्देनजर सुल्तानगंज थानाध्यक्ष प्रियरंजन के द्वारा सभी चौक चौराहों पर सुरक्षा व्यवस्था की गई है और नगर परिषद के द्वारा गंगा घाट में साफ सफाई, बैरिकेडिंग की व्यवस्था तथा अंचल पदाधिकारी रवि कुमार के द्वारा दोनों गंगा घाट में एसडीआरएफ टीम लगाया गया है और सुल्तानगंज स्टेशन परिसर में सुरक्षा व्यवस्था के कड़े इंतजाम किए गए हैं, जिससे किसी भी प्रकार की छठव्रती महिलाओं को कोई परेशानी न हो। वहीं भीड़ अधिक होने पर पूरे शहर में सुबह घंटों जाम की समस्या हो गई थी, जहाँ थानाध्यक्ष प्रियरंजन के द्वारा कड़े रुख अख्तियार कर माइकिंग के जरिए जाम को हटाया गया।
भी देखी जा रही है थाना अध्यक्ष के द्वारा क्या निर्देशित किया गया है?
विधि व्यवस्था बनाए रखने हेतु भीड़ तो बहुत ज़्यादा था।
कैसा भीड़ था आज? कैसे कंट्रोल किए आप लोग?
कंट्रोल कर लिए हम लोग फोर्स सभी सिपाही मिल करके जितने भी बल थे हमारे पास सबके साथ में कंट्रोल किया गया शांति से।
सभी जगह तैनाती की गई है पुलिस की।
जी जी, सभी जगह तैनात है।
कौन कौन पुलिस बल को लगाया गया है?
सभी जितने थाने में पुलिस बल है और बजरा बल बुलवाया गया, एसटीएफ लगाया गया, पीएमपी लगाया गया,
रात से ही लगे हुए हैं, चौबीस घंटा से लगातार।
बिहार पुलिस लगा। 24 घंटा से हम लोग घाट चौक पर विधि व्यवस्था बनाए हुए हैं।